Hello everyone, this is Muskan Jain and welcome back to your favourite channel Magnet Brains, जो आपको प्रोवाइड करता है क्वालिटी एजुकेशन, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। evolution की कहानी में आज मैं आपको सुनाने वाली हूँ एक नया एपिसोड जो रिलेटेड है किससे, hardy weinberg principle से, या जिसे आप कह सकते हो hardy weinberg equilibrium, राइट। अब ये इक्विलिब्रियम यहाँ कैसे आ गया, ये तो केमिस्ट्री का कॉन्सेप्ट है, या फिर आप कहोगे इसके अंदर मैथ्स कैसे आ गई, एक्सपोनेंट्स कैसे आ गए, पावर कहाँ से आ गई और कैलकुलेशन कहाँ से आ गई। हाँ, ये सारी चीजें इस टॉपिक के अंदर इंक्लूडेड हैं जो आज आप पढ़ने वाले हो, और ये कहानी मैं आपको बहुत ही आसानी से सुना दूंगी क्योंकि आपको पता है ना हमारा पैटर्न क्या होने वाला है। चलो एक बार फिर से बता दूं हमारा पैटर्न क्या है भाई। हम चलने वाले हैं किसके नक्शे कदम पर, ncert के नक्शे कदम पर। और उसके बाद हम लगाएंगे क्या, हाँ उसके बाद हम लगाएंगे अपना दिमाग और करेंगे क्या, हम उसको करेंगे एक्सट्रैक्ट कि हमें किस तरह से ये चीजें समझ आ रही हैं। हम उसका अपना खुद का एक पर्सनलाइज, ठीक है, अपनी अंडरस्टैंडिंग, कॉन्सेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग क्रिएट करेंगे और हम करेंगे इन चीजों को क्या, क्रिस्टल क्लियर। आपको समझ आ जाएगा आज कि यहां पर मैथमेटिकल कैलकुलेशंस क्यों इंक्लूडेड है, क्या एक जीन पूल का मतलब है, क्या उसको यहां पर एक्सप्लेन किया जाने वाला है, पॉपुलेशन के टर्म्स में मैथमेटिक्स का यूज क्यों है, केमिकल इक्विलिब्रियम की बात क्यों हो रही है, केमिस्ट्री से ज्यादातर आप लोग फेमिलियर हो ना इक्विलिब्रियम वर्ड यूज करने से। अब आपको लगेगा यहां पर इक्विलिब्रियम का क्या रोल है, ठीक, ये सारे कॉन्सेप्ट आज हमें क्लियर हो जाने वाले हैं। इसीलिए मैंने आपको इससे पहले जब जनरल इंट्रोडक्शन दिया था इस चैप्टर का, तब इसके बारे में कुछ नहीं बताया था कि भाई हम then and there इस चीज को क्या करने वाले हैं, अच्छे से डील करने वाले हैं। तो आज वो वक्त आ गया है, आज हम पढ़ने वाले हैं hardy weinberg equilibrium या प्रिंसिपल। चलो स्टार्ट करते हैं। मैं अपने हथियार जरा देख लूं, मैं अपने हथियार जरा देख लूं। हाँ भाई मैं तो रेडी हूं, क्या आप रेडी हो? चलो स्टार्ट करते हैं। देखो क्या कहते हैं ncert, in a given population one can find out the frequency of occurrence of alleles और अ जीन और अ लोकस। अच्छा देखो लोकस क्या है, लोकस का मतलब है लोकेशन। लोकस क्या है, लोकल लोकस का मतलब है लोकेशन, ठीक है। किसी जीन या किसी एक स्पेसिफिक लोकस पर, ठीक है, जितनी भी नंबर ऑफ एलील्स पाए जाएंगे, उनके पाए जाने की पॉसिबिलिटी जो होगी, उनके पाए जाने की संभावना जो होगी, ठीक है, किसकी बात कर रहे हैं बेटा, एलील्स की। चलो अगर माइंड में कहीं पे थोड़ा सा दूर दूर लग रही हो ना ये बातें, ये टर्म्स, तो इन्हें थोड़ा पास बुला लो। देखो जीन्स क्या हुआ करती थी, जीन पेयर याद है ना, किसी एक पर्टिकुलर पर्टिकुलर कैरेक्टर की अगर मैं बात कर लूं, फॉर एग्जाम्पल मैंने ले लिया कैरेक्टर हाइट का, ठीक है भाई, अब तो पूरे में रेडी चलना, हाँ बीच में येलो मत होना, देखो हो गया यार, ये बहुत गलत बात है इसकी, ठीक है। मान लो मैंने ले लिया कैरेक्टर किसका, हाइट का, ठीक है, मैंने कैरेक्टर किसका लिया, यार नहीं मानेगा ये, ठीक, मैंने कैरेक्टर लिया हाइट का, ठीक है, अब आप इसको शेडेड ही समझो हाइट को, ठीक। अब इस कैरेक्टर में मैंने बोला कि भाई ये इसकी एक जीन है, किसी एक लोकस पे इसकी एक जीन पाई जा रही है, ठीक है, किसी एक क्रोमोसोम पे। अब अगर मैंने बोला आपसे कि इसकी जीन पाई जा रही है, तो इसमें क्या पाई जाती थी बेटा, जीन के अंदर दो अलग अलग एलील्स पाई जाती थी, ठीक है, पेयर ऑफ कंट्रास्टिंग ट्रेट्स पाए जाते थे, जो कि भले सेम कैरेक्टर को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, भले हाइट को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, पर जो कंट्रास्टिंग ट्रेट्स वाले पेयर हुआ करते थे वो क्या कहलाते थे, हमारे एलील्स कहलाते थे। मतलब एक कैरेक्टर एक जीन के अंदर क्या होती थी, दो एलील्स होती थी। जैसे कि क्या, जैसे कि एग्जाम्पल ले लो आप यहाँ पर किसका, टॉल एंड ड्वार्फ का। जैसे कि एग्जांपल ले लो आप यहाँ पर किसका, टॉल एंड ड्वार्फ का। अब ये दोनों जो कैरेक्टर है, ठीक है, ये दोनों जो यहाँ पर कॉन्ट्रास्टिंग कैरेक्टर्स हैं, ये दोनों क्या रिप्रेजेंट कर रहे हैं, सेम हाइट को रिप्रेजेंट करते हैं ना, सेम ही कैरेक्टर को रिप्रेजेंट करते हैं। तो इस वजह से इन्हें हम क्या कहते थे भाई, इन्हें हम कहते थे एलील्स, जो कि पाई जाती हैं किस पे, जीन्स पर पाई जाती हैं। दो अलग अलग तरह की जीन्स में दो अलग तरह के कॉन्ट्रास्टिंग ट्रेट्स वाली एलील्स पाई जाती हैं। ये चीज अगर आपको यहाँ से याद रह गई है, ठीक है, वापस से आपने रिकॉल कर लिया, जो कि ज्यादा वक्त नहीं हुआ था पढ़े हुए, अभी जस्ट हमने इसको पढ़ा था, ठीक। चलो अब यहाँ पर मैं आपको अगर एक चीज और बता दूं तो कोई दिक्कत होगी क्या, ये और ये सिंबल्स है ना, ऐसे ही सिंबल्स यूज करते थे, राइट। टॉल के लिए कैपिटल क्योंकि वो कैसा था, डोमिनेंट वाला है ना, और ड्वार्फ के लिए स्मॉल टी, उसी का अल्फाबेट बस स्मॉल में। ये रिप्रेजेंट करता है क्या कि ये इसकी कॉन्ट्रास्टिंग वाली कैरेक्टर दिखा रहा है, टॉल से कॉन्ट्रास्टिंग वाली ड्वार्फ है, वही दिखा रहा है। और वो कैसी है, रिसेसिव है, ये भी दिखा रहा है इसका स्मॉल लेटर से रिप्रेजेंट होना। ये सब कहानी याद आ गई, भूले तो नहीं थे इस कहानी को, यहाँ यूज होगी। देखो अब क्या होता था भाई, यही कि किसी एक जीन में, ठीक है, किसी एक पर्टिकुलर लोकस पर पाई जाने वाली नंबर ऑफ एलील्स की पॉसिबिलिटी निकाल पाना, ठीक है, किसी एक गिवन पॉपुलेशन में ये पॉसिबल है। कैसे पॉसिबल है समझते हैं हम भी। देखो तो this frequency is suppose to remain, इस फ्रीक्वेंसी को क्या मानो, देखो यहाँ पर आपको कंप्लीट, ये तो मैंने बता दिया ना, मैथ्स आने वाली है, इक्विलिब्रियम आने वाला है, ये सारे टर्म्स आने वाले हैं, तो अब इस चीज से तो फेमिलियर हो, इसके लिए बिल्कुल रेडी होके बैठो, ठीक। हम धीरे धीरे क्या कर रहे हैं, हम धीरे धीरे अपने गिवन वाली चीजों को निकाल रहे हैं कि हमें क्या क्या गिवन है, हमारे पास कौन कौन से सिंबल्स हैं। ऐसे ही करते हो आप, ऐसे ही करते हो न्यूमेरिकल्स को सॉल्व के पहले गिवन देख लो कि क्या क्या दिया है, फिर देखो कि पूछा क्या है, फिर जो दिया है उसका सिंबल और जो पूछा है उसके सिंबल से रिलेटेड आपको कोई फॉर्मूला याद है क्या, उसको वहां लगा दो और बस आंसर आ जाता था। यही फिनोमिना है, राइट, सदियों से चली आ रही भाई परंपरा, आज भी वही है। तो see this frequency is suppose to remain fixed, इस फ्रीक्वेंसी को माना जाता है कैसा, फिक्स्ड। कौन सी फ्रीक्वेंसी के कितने, ठीक है, पॉसिबिलिटी, कितनी फ्रीक्वेंसी में ये जो है एलील्स पाई जाएंगी। जैसे अगर मैं बात करूं आपसे, फॉर एग्जांपल मैंने एक पॉपुलेशन बनाई, ठीक है, फॉर एग्जांपल मैंने आपसे बोला कि मेरे पास एक पॉपुलेशन है और उसमें मेरे पास है कितने इंडिविजुअल्स, फॉर एग्जांपल मेरे पास एक पॉपुलेशन में है फाइव इंडिविजुअल्स, या मैं कह दूं कि चलो मेरे पास टेन है, टेन बनाने में थोड़ा सा वक्त लग जाएगा, बना देते हैं बट ठीक है। फॉर एग्जाम्पल मैंने कहा कि मेरे पास एक पॉपुलेशन में कितने हैं, टेन इंडिविजुअल्स हैं, ठीक है, फाइव मैंने ड्रॉ किए हुए हैं, फाइव मोर मैं ड्रॉ कर देती हूँ। अब अगर मेरे पास ये टेन इंडिविजुअल्स हैं तो इनके बारे में मैं क्या बता सकती हूँ, मैं इनके बारे में ये बता सकती हूँ कि इन सबके पास किसी एक पर्टिकुलर कैरेक्टर से रिलेटेड कितनी जीन्स होंगी, पांच हो गए क्या, हाँ चलो, अगर एक पर्टिकुलर कैरेक्टर से रिलेटेड इनके पास कितनी जीन्स होंगी, एक पर्टिकुलर कैरेक्टर की अगर मैं बात करूँ जैसे कि हाइट की, तो इनके पास कितने एलील्स होंगे, दो, हर एक के पास कितने एलील्स होंगे, यही दो एलील्स होंगे, ठीक। अब अगर हम टोटल निकालें कि हमारे पास नंबर ऑफ इंडिविजुअल्स कितने हैं, टेन, पॉपुलेशन की बात हम कर रहे हैं, पूरे पॉपुलेशन जो मैंने यहाँ पर एग्जांपल लिया है, अगर एक पॉपुलेशन के अंदर मैं कह रही हूँ कि मेरे पास नंबर ऑफ इंडिविजुअल्स इंडिविजुअल्स कितने हैं, टेन, हर एक इंडिविजुअल के पास किसी एक पर्टिकुलर कैरेक्टर से रिलेटेड एक ही जीन होती है, उस एक जीन में कितने एलील्स होती हैं, दो एलील्स होती हैं, तो मतलब इसके पास कितनी जीन हो गई, पूरे टेन इंडिविजुअल्स के पास, हर एक के पास दो हैं, तो टोटल के पास कितनी हो गई? मल्टीप्लाई कर पाना क्या बहुत ज्यादा मुश्किल काम है? क्या बहुत ज्यादा मुश्किल काम है कि अगर इसके पास भी दो है, इसके पास भी दो है, इसके पास भी दो एलील्स हैं, सबके पास हाइट से रिलेटेड कितनी एलील्स हैं? दो। टोटल पॉपुलेशन के अंदर कितनी जीन्स ये वाली एलील्स स्पेसिफिकली पाई जाएंगी? या जीन की अगर मैं बात करूं, देखो मैं जीन और एलील अलग लिख देती हूँ ताकि कंफ्यूजन का कोई काम बचे ही ना। जीन में अलग लिख देती हूँ कि स्पेसिफिक एक कैरेक्टर हाइट को रिप्रेजेंट करने वाली जीन्स कितनी होंगी? टेन ही होंगी हर इंडिविजुअल में, राइट right? और अगर मैं उनके एलील्स की बात करूं तो टोटल नंबर ऑफ एलील्स कितने पाए जाएंगे उनके अंदर? ट्वेंटी पाए जाएंगे, क्योंकि हर एक के पास दो पाए जा रहे हैं, ठीक। ये ये वाला जो यहाँ पर थ्योरेटिकल इस चीज को कैलकुलेट कर पाना क्या पॉसिबल नहीं था? क्या यहाँ पर मैथमेटिक्स को लगाना कहीं से भी कुछ गलत है? ये फ्रीक्वेंसी तो निकाली जा सकती है, ये मैथमेटिकल कैलकुलेशन बायोलॉजी के अंदर लगाया जा सकता है कि पॉपुलेशन में अगर मैंने सपोज किया है कि मेरे पास टेन इंडिविजुअल है, मुझे पता है कि एक कैरेक्टर को रिप्रेजेंट करने वाली एक जीन होती है, तो मैंने यहाँ लिख दिया भाई हाइट को रिप्रेजेंट करने वाली जीन, ठीक है, कितनी हो गई? टेन हो गई, ठीक है। हर एक के कितने होते हैं? दो कंट्रास्टिंग पेयर्स होते हैं एलील्स के, जैसे कि यहाँ पर लिखा हुआ है, एक डोमिनेंट एंड रिसेसिव वाला, ठीक है, होमोजाइगस हेटेरोजाइगस जिस भी कंडीशन में, उससे नहीं मतलब, अभी होते तो दो ही हैं, ठीक। ये मैंने लिख दिया यहाँ पर कि एलील हो गई कितनी? ट्वेंटी। अब ये कैलकुलेशन जो मैंने लगाया है इस बात से ये बताओ, ठीक है, ये बताओ कि अगर मैंने ये कहा कि इस पॉपुलेशन के अंदर हमेशा जीन्स का ये जो फ्रीक्वेंसी है वो सेम ही रहेगा, ये कांस्टेंट ही रहेगा, तो क्या मैंने कुछ गलत कहा? ये सेम रहेगा। हाँ, उस केस में आप बोलोगे मैम अगर इन सबने क्या करा, बच्चे पैदा कर दिए और पॉपुलेशन जो है वो नंबर में इंक्रीज हो गई। हाँ, नंबर में अगर इंक्रीज होती है तो मैं वो केस भी बना देती हूँ कि अगर नंबर में इंक्रीज होती है पॉपुलेशन, मैंने कह दिया कि यहाँ पर अब मैं बीस तो बनाने नहीं बैठ सकती, ठीक है, अब मैं बीस बनाने तो नहीं बैठ सकती, मैं बता देती हूँ कि मैंने यहाँ पर बना दिए कितने इंडिविजुअल्स, ठीक है, टेन फाइव फाइव और यहाँ पर एक और बना दिया फाइव, ठीक है। मैंने अगर कह दिया कि ये जो नंबर है अब क्या हो चुका है, डबल हो चुका है। अगर मैंने ये कह दिया कि ये जो नंबर है अब क्या हो चुका है, डबल हो चुका है, ठीक है, ये वाली पूरी रो, ये वाली पूरी रो, और ऐसे करके इन सबसे जो ऑफस्प्रिंग्स प्रोड्यूस हुए वो भी मैंने आपको बता दिया कि ये जो नंबर है अब डबल हो चुका है, ठीक है, ये पूरी रो, ये पूरी रो, ये पूरी रो, टोटल ये पॉपुलेशन अब हो चुकी है कितनी, फोर्टी। टोटल ये पॉपुलेशन अब कितनी हो चुकी है, फोर्टी, ठीक है, ठीक, कितनी हो चुकी है भाई, फोर्टी। एक काम करते हैं ट्वेंटी ले लेते हैं, ट्वेंटी ले लेते हैं ताकि ये वाले इससे मैच नहीं करेगा नंबर, ठीक है। अगर ये पॉपुलेशन अब कितनी हो चुकी है, ट्वेंटी हो चुकी है, जस्ट डबल हो चुकी है, क्योंकि इन सबने क्या कर दिए हैं, ऑफस्प्रिंग्स प्रोड्यूस कर दिए हैं। अब इस केस में भी क्या होगा, ऑफस्प्रिंग प्रोड्यूस कर दिए तो क्या हुआ, फिनोमेना थोड़ी बदलेगा। जीन हर एक के पास कैरेक्टर को रिप्रेजेंट करने वाली एक ही होगी, हाइट के कैरेक्टर को रिप्रेजेंट करने वाली जीन सबके पास एक ही होगी, मतलब सबके पास टोटल जीन्स कितनी होंगी, ट्वेंटी होंगी, ठीक है। तो मैंने लिख दिया भाई जीन कितनी होंगी यहाँ पर, ट्वेंटी, ठीक है। और अगर मैं कहूँ कि एलील्स कितनी होंगी तो <clears throat> सबके पास ट्वेंटी एलील्स है यहाँ पर, <clears throat> टोटल नंबर ऑफ पॉपुलेशन है ट्वेंटी, मल्टीप्लाई करूंगी मैं टू से, कितना आएगा आंसर मेरे पास, फोर्टी, ठीक है। एलील्स का अगर मैं आंसर निकालूं तो यहाँ पर कितना निकल कर आएगा मेरे लिए, फोर्टी, ठीक है। बहुत ज्यादा दिमाग घूम गया क्या, बहुत ज्यादा बड़ी मैथमेटिकल कैलकुलेशन चल रही है क्या, नहीं चल रही ना। बेसिक है कि यार अगर हर एक के पास कैरेक्टर को रिप्रेजेंट, एक कैरेक्टर वाली जीन होती है एक, तो हो जाएगी बिल्कुल नंबर ऑफ पॉपुलेशन से इक्वल।
और अगर हम बात करें एलील की तो वो हो जाएगी डबल, क्योंकि वो होती है क्या, एक जीन पे दो, ठीक, एलील पेयर्स दो होते हैं, ठीक है। तो ये वाला कैलकुलेशन तो बेसिक है मैम, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं। अब इसको जरा थोड़ी देर के लिए अगर उड़ा दें यहाँ से, थोड़ी देर के लिए अगर इसको यहाँ से उड़ा दें और बात करें वापस से ncert के शब्दों की कि वो क्या कह रही है, क्या कह रही है NCERT. See, Hardy Weinberg principle stated it using algebraic equations. ये सेम प्रोसेस जो मैंने आपको यहाँ पर आड़े टेढ़े इंसान बना के बताई, इसी चीज को हार्डी और विनबर्ग ने, ठीक है, ये दो हैं, ठीक है, ये एक इंसान का नाम और सरनेम मत समझ लेना जो कि बहुत सारे स्टूडेंट समझते हैं, ये दो अलग अलग साइंटिस्ट हैं, ठीक है। अब इन्होंने इस चीज को कैसे एक्सप्लेन किया, इन्होंने इसे एक्सप्लेन किया एक एल्जेब्रिक इक्वेशन को लेकर। एल्जेब्रिक एल्जेब्रिक इक्वेशन कैसे बनाई उन्होंने, सी, इसे उन्होंने ऐसे एक्सप्लेन किया कि ये जो प्रिंसिपल है जो हम एक इक्वेशन को देकर, एक एक्सप्रेशन को देकर समझाना चाहते हैं, ये प्रिंसिपल हम यहाँ पर ये बताना चाहते हैं कि जो एलील फ्रीक्वेंसी होती है किसी भी पॉपुलेशन में वो हमेशा स्टेबल होती है। वो हमेशा कैसी होती है, स्टेबल होती है, ठीक है। जैसे अगर मैंने कहा कि पॉपुलेशन टेन है तो एलील फ्रीक्वेंसी ट्वेंटी रहेगी, पॉपुलेशन ट्वेंटी है तो एलील फ्रीक्वेंसी फोर्टी रहेगी, पॉपुलेशन फोर्टी है तो एलील फ्रीक्वेंसी कितनी रहेगी, एटी रहेगी, पॉपुलेशन अगर एटी है तो एलील फ्रीक्वेंसी कितनी रहेगी, वन सिक्सटी रहेगी। मतलब हमेशा ये इसका क्या जा रहा है, डबल जा रहा है, कुछ ना कुछ सेम, कुछ कांस्टेंट चीज तो जरूर बन रही है, ठीक है। इतना तो आप लोग अज्यूम कर पा रहे हो ना, बिल्कुल बेसिक मैथ्स है। अब यहाँ पर इन्होंने क्या कहा कि ये पॉपुलेशन जो है वो कैसी रहेगी, एलील फ्रीक्वेंसी किसी भी पॉपुलेशन में स्टेबल रहेगी हमेशा, ठीक है, और कांस्टेंट रहेगी जनरेशन टू जनरेशन, चाहे आप कितनी भी जनरेशन बना लो वो कैसी रहेगी, कांस्टेंट रहेगी। उसमें पाए जाने वाले कॉन्ट्रास्टिंग पेयर्स चेंज हो सकते हैं लेकिन रहेंगे, नंबर तो सेम रहेगा ना, बात यहाँ पर नंबर की हो रही है तो नंबर तो हमेशा सेम रहेगा। बस वही उन्होंने कहा कि ये कांस्टेंट रहेगी generation to generation. The gene pool, total genes and their alleles in a population remains a constant. जो टोटल जीन पूल है, ठीक है, ये देखो ये पूरा क्या कहलाएगा, उस पॉपुलेशन का जीन पूल कहलाएगा। ये पूरा क्या कहलाएगा, उस पॉपुलेशन का जीन पूल कहलाएगा। कौन सा, जैसे अभी मैंने बोला था कि total number of population individuals किसी पॉपुलेशन में टेन है, उनके अंदर जो जीन पाई जाती है हर एक के अंदर एक कैरेक्टर को रिप्रेजेंट करने वाले का एग्जांपल ले रहे हैं वो टेन है, और हर एक कैरेक्टर को रिप्रेजेंट करने वाली जीन के अंदर नंबर ऑफ एलील्स कितने होते हैं, टू होते हैं, तो वो कितने हो गए, ट्वेंटी हो गए टोटल। तो अब ये क्या हो गया, अब ये फिनोमेना किधर बढ़ गया, अब इस फिनोमेना की अगर मैं बात करूं तो ये हो गया कहानी आपकी यहाँ पर ट्वेंटी, ठीक है, एलील्स की। ये ट्वेंटी वाली जो कहानी है ये कैसी रही, कांस्टेंट रही। टोटल जीन्स और उनके एलील्स कैसे रहे पॉपुलेशन में, हमेशा कांस्टेंट रहे, ठीक है। चाहे मैं इसको अगर बढ़ा भी दूं, ठीक है, इसको अगर मैं बढ़ा भी दूं पॉपुलेशन को, मैं बोल दूं कि भाई टेन ऑफस्प्रिंग्स प्रोड्यूस कर दिए सारे टेन इंडिविजुअल ने, ठीक। अब इन्होंने अगर टेन ऑफस्प्रिंग प्रोड्यूस कर दिए, टोटल हो गए ट्वेंटी, तो यहाँ पर पॉपुलेशन जो मैं बोलूंगी एलील की वो हो जाएगी फोर्टी। तो आप इसको रेशो वाइज अगर देखो तो रेशो बदला क्या, रेशो वाइज देखो, नंबर पे मत जाओ, रेशो वाइज देखो, रेशो बदला क्या, ये भी देखो सेम रेशो है डबल वाला, ये भी देखो सेम रेशो है जैसे इसका डबल वाला, रेशो वाइज देखो क्या बदला, नहीं बदला ना, बस वही कह रहे हैं वो, बस वही कह रहे हैं वो कि ये रह रहा है कैसा, हमेशा कांस्टेंट, क्योंकि यार नंबर कांस्टेंट है ना, नंबर कांस्टेंट है ना कि एलील कितनी रहेंगी, दो ही रहेंगे, एक जीन को रिप्रेजेंट करने वाली, एक कैरेक्टर को रिप्रेजेंट करने वाली। Now gene pool, total genes and their alleles in a population remains a constant, ठीक है। This is called genetic equilibrium. इसी को उन्होंने कहा कि एक जेनेटिक इक्विलिब्रियम हमेशा क्या रहता है, मेंटेन रहता है। Sum total of all the allelic frequencies is one, और सारी एलीलिक फ्रीक्वेंसीज का अगर आप क्या निकालोगे, सम टोटल निकालोगे, तो वो हमेशा निकल कर आएगा क्या, वन, ठीक है। ये उन्होंने क्या दिया, एक उन्होंने इक्वेशन डेराइव की कि अगर यहाँ पर ये कांस्टेंट फिनोमिना नजर आ रहा है तो इस चीज के ऊपर हम निकाल सकते हैं क्या, एक इक्वेशन डेराइव कर सकते हैं। और इस इक्वेशन को उन्होंने कैसे बताया, अभी आपको इक्वेशन नहीं बता रहे हैं, अभी आपको वो पूरा हर एक वन लिखने के पीछे, P प्लस क्यू करने के पीछे, सबके पीछे का लॉजिक क्या है वो एक्सप्लेन कर रही है ncert कि आपको बताया गया कि ये जो जेनेटिक इक्विलिब्रियम है इसके बेसिस पर हम ये कह सकते हैं कि जितनी भी एलीलिक फ्रीक्वेंसीज हैं, जितने भी एलील्स के पाए जाने की पॉसिबिलिटी है वो हमेशा रहेगी कैसी, इक्विलिब्रियम में रहेगी, मतलब रहेगी इक्वल टू वन, ठीक। अब इसका मतलब देखो आगे क्या हुआ, Individual frequencies for example can be named P, Q etcetera. Individual frequency को हम क्या नाम दे सकते हैं, P नाम दे सकते हैं, Q नाम दे सकते हैं। जैसे कि क्या नाम दूं मैं, अगर मैंने अगर कहा किसी डिप्लॉइड में, ठीक है, ncert का एग्जांपल लेते हैं। अगर हमने कहा किसी डिप्लॉइड में P and Q represent the frequency of allele A and allele A, ठीक है। अगर मैं कहूं कि एक इंडिविजुअल के अंदर, ठीक है, मान लो आप ये रिप्रेजेंट कर रहा है किस चीज को, आई कलर को, ठीक है, हाइट का एग्जाम्पल हमेशा लेते हैं अपन, अब ले लेते हैं अपन आई कलर का, ठीक है। मान लो आई कलर एक कैरेक्टर है, उसको रिप्रेजेंट करने वाली कितनी एलील है उसके पास, ठीक है, एक कैपिटल वाली डोमिनेंट वाली और एक स्मॉल वाली, ठीक है। मान लो मान लो कि कैपिटल ए जो है वो क्या कर रहा है, रेड आई को, रेड आई तो बहुत ज्यादा ही हो गया, ठीक है, ब्लू आईज को रिप्रेजेंट कर रहा है, ठीक है, और स्मॉल ए जो है वो ग्रे आईज को रिप्रेजेंट कर रहा है, ठीक है, ब्लू आईज और ग्रे आईज को रिप्रेजेंट कर रहा है। इस तरह से ये रिप्रेजेंट कर रहे हैं किसको, आई कलर को। अब आई कलर की अगर मैं बात कर दूं कि यहाँ पर जो ये वाली जीन पाई जा रही है, ठीक है, ये वाली जो एलील्स पाई जा रही है किसी पॉपुलेशन के अंदर, मैंने कहा कि ये वाली एलील्स हमेशा किसी पॉपुलेशन के अंदर कितनी पाई जा रही है, मैंने आपसे कह दिया ये पाई जा रही है, मैंने एक पॉपुलेशन ली, ठीक है, उसमें 69 या 80 इंडिविजुअल थे, अराउंड फिगर हम बात करें। अब उन 80 इंडिविजुअल्स में से मैंने देखा कि ब्लू आइज वाले कितने थे, ठीक है, ब्लू आइज वाली जो जीन थी वो कितनी पाई जा रही थी, डोमिनेंट वाली, ठीक है, सिर्फ मैं डोमिनेंट वाली की बात कर रही हूँ। ब्लू आई वाली कितनी पाई जा रही थी, मैंने आपसे कहा कि ब्लू आई वाली पाई जा रही थी मेरे आ, उसके अंदर फॉर एग्जाम्पल 40, ठीक है, ये पाई जा रही थी 40, और मैंने बोला कि ग्रे आईज वाली पाई जा रही थी 60, ठीक है, कोई भी मैंने नंबर आपको रैंडमली दे दिया। अब मैंने आपसे ये कहा कि ये इतनी इसके अंदर पाई जा रही थी, इनको जब भी आप क्या करोगे, सम टोटल करोगे इन दोनों का, इसको आप मान लो ये जो आपको नंबर कोई भी मिला है, ठीक है, या नहीं भी मिले, इसको मान लो पी और इसको मान लो क्यू, ठीक है, या इसको मान लो पी है, इसको मान लो क्यू, कोई कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है, बस आप इनको क्या मान लो, पी क्यू के टर्म्स में ले आओ, ठीक है। अब जब आप लिखोगे क्या यहाँ पर कि P प्लस क्यू तो इक्वल्स टू होगा हमेशा वन, ठीक है, ये जो P प्लस Q है ये इक्वल होगा हमेशा किसके, वन के। बस यही बात hardy weinberg ने कही है। ठीक, एक बात ध्यान से देखते हैं, इंडिविजुअल फ्रीक्वेंसीज की अगर हम बात करें, जैसे हमने रैंडमली कोई भी एग्जांपल लिया ना, देखो कोई एक फिक्स बात नहीं कर रहे हैं यहाँ पर। जैसे एक एग्जांपल ले लिया हमने आई कलर का कि एक पॉपुलेशन है मेरे पास हंड्रेड इंडिविजुअल की, उसमें मैंने चेक किया कि ब्लू कलर वाली जो है ये प्रॉपर्टी पाई जा रही है फोर्टी में और ग्रे वाली जो है पाई जा रही है इसमें सिक्सटी। ठीक है, अब मैंने ये जो मुझे नंबर्स मिले ये फ्रीक्वेंसीज है कि इतनी फ्रीक्वेंसी में ये वाली एलील पाई गई और इतनी फ्रीक्वेंसी में ये वाली एलील पाई गई, इसीलिए इसे कह दिया हमने क्या, एलीलिक फ्रीक्वेंसीज। ठीक है, इन्हें हमने क्या कह दिया, एलीलिक फ्रीक्वेंसीज। क्या कह दिया इन्हें हमने, एलीलिक फ्रीक्वेंसीज। अब ये एलीलिक फ्रीक्वेंसीज जो कि इस रेशो में पाई जा रही थी, इस नंबर में पाई जा रही थी, इनको hardy weinberg ने ये कहा कि आप कभी भी किसी भी नंबर में आपको एलीलिक फ्रीक्वेंसीज मिलेंगी, ठीक है, एक पर्टिकुलर कैरेक्टर वाली, उनको जब भी आप सम टोटल करोगे तो आपको मिलेगा क्या, इक्विलिब्रियम। आपको मिलेगा क्या कि वो दोनों इक्वल होंगी किसके, वन के। ठीक है, अब उन्होंने ये कहा कैसे वन के इक्वल में होंगी, the frequency of A A individuals in a population is simply P square. ठीक है, अब देखो कैसे ये वन के इक्वल होंगी, पहले यहां पहुंचते हैं। This is simply stated in another ways that it is the probability that an allele A and uh, small a frequency of P appear in both the chromosomes of a diploid individual is simply the product of probabilities, that is P square. यहाँ पर ये पूरा probabilities वाला मैकेनिज्म बार बार निकल कर आ रहा है। ये आपसे क्या कह रहे हैं, देखो इसको वन बाय वन लिखते चलो। यहाँ पे देखो वन बाय वन लिखना क्या क्या टर्म है। ये आपसे क्या कह रहा है कि जो प्रोबेबिलिटी है कैपिटल ए वाली एलील के पाए जाने की, वो वाली की, ठीक है, इसकी जो प्रोबेबिलिटी है, ठीक है, किसके साथ पाए जाने की, इस वाली के साथ पाए जाने की, ठीक है, with a frequency of P appear on both the chromosomes, ठीक है, ये इस वाली फ्रीक्वेंसी के साथ, इसके और इसके एक साथ पाई जाने की जो फ्रीक्वेंसी है दोनों क्रोमोसोम्स पर, ठीक है, of a diploid diploid individual is simply the product of probabilities. वो जो इनकी प्रोबेबिलिटीज है उनका प्रोडक्ट होगा, मतलब आप इसे क्या कर दोगे, अगर आप इन्हें का प्रोडक्ट निकाल दोगे तो वो आएगा क्या, पी स्क्वायर। सिर्फ पी की बात उन्होंने अभी इस फ्रीक्वेंसी की बात की है, बोला कि अगर आप इन दोनों के पाए जाने की जो प्रोबेबिलिटी है उसका अगर क्या निकालोगे, प्रोडक्ट निकालोगे, तो वो निकल कर आएगा क्या, P square. Similar similarly of अगर आप स्मॉल ए स्मॉल ए की बात करते हो, यहाँ पर आप कैपिटल ए कैपिटल ए की बात कर रहे हो, सिमिलरली अगर आप स्मॉल ए स्मॉल ए की बात करते हो तो वो निकल कर आएगा क्या, Q square of A A is two P Q. मतलब देखो कैपिटल ए कैपिटल ए का उन्होंने बोला कि पी स्क्वायर आएगा, ठीक है, स्मॉल ए स्मॉल ए का भी उन्होंने बोला कि क्या आएगा, पी स्क्वायर आएगा, है ना, यही बोला। दूसरा उन्होंने क्या बोला, कैपिटल ए और स्मॉल ए का जो आएगा वो क्या आएगा, टू पी क्यू, ये आएगा, ठीक है। अब उन्होंने इस तरीके से ये तीन पॉसिबिलिटीज होती है ना, तीन ही पॉसिबिलिटीज होती हैं, होमोजाइगस, ये दोनों होमोजाइगस डोमिनेंट और रिसेसिव, और तीसरी होती है हेटेरोजाइगस। तीनों पॉसिबिलिटी के लिए आपको उन्होंने एक एक एक्सप्रेशन दे दिया, ठीक है, तीनों पॉसिबिलिटी के लिए एक एक एक्सप्रेशन दे दिया। अब तीनों पॉसिबिलिटी के एक्सप्रेशन के बेस पर उन्होंने क्या कह दिया कि आप इसको जब भी इस फॉर्मूला में पुट करोगे, hence P square plus two P Q plus Q square is equals to one, ये हमेशा हो जाएगा क्या, वन, ठीक है, ये हमेशा क्या बनेगा, वन बनेगा। अब इसका क्या करना है, इसका क्या करना है, इससे ये होगा कि कभी भी अगर आपको ये फ्रीक्वेंसीज दे दी जाए, ठीक है, कभी भी अगर आपको ये फ्रीक्वेंसीज में से बोल दिया जाए कि भाई इस होमोजाइगस डोमिनेंट की फ्रीक्वेंसी जो है वो इतनी है, पी स्क्वायर की कोई वैल्यू दे दी, और अगर आपको बोला कि इस हेटेरोजाइगस की जो फ्रीक्वेंसी है वो इतनी है, ठीक है, टू पी क्यू, पी क्यू की वैल्यू दे दी या पी क्यू, क्यू में से किसी एक की वैल्यू दे दी, ठीक है, या फिर आपको इनमें से किसी की वैल्यू दे दी और आपको किसी दूसरे की वैल्यू निकालनी हो, तो क्या आप इससे अब इजीली नहीं निकाल पाओगे? बस इसी तरह के बनेंगे इससे बेसिक से न्यूमेरिकल्स, ठीक, कि अगर आपको इनमें से किसी एक की भी फ्रीक्वेंसी दे दी गई और आपको दूसरे की निकालनी है तो सिंपली आपको उसको इस फॉर्मूला में पुट कर देना है, और जैसे आप मैथ्स के कैलकुलेशंस करते हो बस वैसे ही यहाँ पर ये फ्रीक्वेंसीज आपके निकल कर आ जाएंगी, ठीक है। देखो यहाँ पर इस स्टेटमेंट में उन्होंने कहा था ये कैपिटल ए कैपिटल ए वाले इंडिविजुअल की कहानी, ठीक है, capital A capital A homozygous dominant की कहानी कि इसका आएगा कितना भाई, पी स्क्वायर, और ये देखो capital A with small A, ठीक है, ये हमेशा गलत जगह पर जाके बैठता है, ठीक। इसकी पॉसिबिलिटी भी उन्होंने क्या कही, होमोजाइगस डोमिनेंट की भी कि क्यू स्क्वायर होगी, और इस हेटेरोजाइगस वाले की उन्होंने क्या कही आपसे कि टू पी क्यू होगी। अब अगर आप इसको इस फॉर्मूले में पुट कर देते हो तो ये हमेशा आएगा कैसे, एक इक्विलिब्रियम को मेंटेन करके रहेगा, हमेशा इक्वल होगा किसके, यूनिटी के। ये एक्सप्रेशन उन्होंने दिया है और उनके इस एक्सप्रेशन के बेसिस पर कभी भी अगर आपसे किसी भी क्वेश्चन में पूछा जाता है न्यूमेरिकल में, इनमें से कोई भी एक वैल्यू अगर दे दी जाती है और दूसरी अगर आपको निकालनी हो, दो ही वैल्यू है आपके पास, तो उसको आप इजीली निकाल सकते हो इस फॉर्मूला के बेसिस पर, इस फॉर्मूला को यूज करके, ठीक। अब जरा अपन अपनी ये बनाई हुई कहानी को हटाकर एक बार फिर से देखते हैं बाइनोमियल एक्सप्रेशन की तरफ, ठीक है। बाइनोमियल एक्सप्रेशन देखते हैं that this is the binomial expansion of p plus q का होल स्क्वायर, ठीक है, when frequency measured differs from un, uh, differs from expected values, the difference यानी कि direction indicates the extent of evolutionary change। ये ऐसा कहना चाह रहे हैं आपसे, देखो ये ऐसा कहना चाह रहे हैं आपसे कि अगर किसी पॉपुलेशन में, ध्यान से सुनना, जो अभी आपने बीच में एक इक्वेशन पढ़ी, जो एक एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन पढ़ा, उसको पहले वाला जो मैंने आपको पॉपुलेशन बताई थी वो वाला बस ध्यान दो, ठीक है। एक पॉपुलेशन थी, मैं फिर से बता रही हूँ, देखो ध्यान से सुनना, एक पॉपुलेशन थी, उसके अंदर मैंने कहा कि दो लोग थे, ठीक है, या मान लो कि कितने थे, दस थे, मल्टीप्लाइड बाय टेन। एक पॉपुलेशन है उसके अंदर, अरे यार इसको रेड ही चलना होता है, है? अब इसके अंदर कितने थे, मान लो कि टेन इंडिविजुअल्स थे, है ना, ठीक है, पॉपुलेशन है टेन इंडिविजुअल्स उसके अंदर है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। अब इन टेन इंडिविजुअल्स में मैंने आपसे कहा कि सब में एक ही जैसे जीन के, एक ही कैरेक्टर के लिए पाई जाने वाली जीन थी दस, और उसमें पाए जाने वाले फिर एलील पेयर अगर आप देखोगे तो हर एक में होते हैं दो, तो इस हिसाब से ये टोटल हो गए कितने अपने पास, ट्वेंटी, है ना। जीन टेन एलील ट्वेंटी, मैं फिर से पूरा लिख दे रही हूँ, जीन टेन एलील्स ट्वेंटी इन टोटल, है ना, जीन टेन और एलील्स कितनी टोटल ट्वेंटी, ठीक। अब क्या जीन टेन है, एलील्स ट्वेंटी है, मैं अगर आपसे ये कहूं कि जो नई पॉपुलेशन बनी, ठीक है, सेकेंड जनरेशन, इसको मैंने कह दिया चलो जनरेशन वन, और इसको चलो मैंने कह दिया आपसे जनरेशन टू, ठीक है। अब टोटल पॉपुलेशन कितनी हो गई सेकेंड जनरेशन के आने के बाद, ट्वेंटी हो गई। अब ट्वेंटी वाली पॉपुलेशन के बाद मैं अगर आपसे बोलूं तो जीन हो गई कितनी, ट्वेंटी। अब उनमें जो एलील्स पाई जा रही हैं, ठीक है, इनमें जो एलील्स पाई जा रही हैं वो जो एलील्स हैं बेटा वो नंबर में तो वाकई फोर्टी ही रहेंगी, लेकिन वो किस तरह की कौन सी वाली है उसकी फ्रीक्वेंसी आपको नहीं पता। यहाँ पर अगर आपको पता है कि इसकी फ्रीक्वेंसी मैम होमोजाइगस वाले की इतनी है, हेटेरोजाइगस की इतनी है और होमोजाइगस डोमिनेंट वाले की इतनी है, ठीक है, यहाँ पर जो भी फ्रीक्वेंसी पाई जा रही थी उस फ्रीक्वेंसी से यहाँ पर क्या जरूरी है कि बिल्कुल एग्जैक्ट मैच करें, बताओ क्या यहाँ पर भी सेम फ्रीक्वेंसीज में ही पाए जाएंगे? अगर यहाँ पर मैंने आपसे कहा कि जो ट्वेंटी एलील्स हैं उनमें से बिल्कुल मैं कह दूं कि आप बिल्कुल बराबरी से, ठीक है, यहाँ पर पाए जा रहे थे टेन होमोजाइगस डोमिनेंट पाए जा रहे थे, ठीक है, फाइव हेटेरोजाइगस पाए जा रहे थे और रिमेनिंग मैंने कह दिया कि फाइव जो है वो दूसरे कोई पाए जा रहे थे। तीनों की इस तरीके से मैंने फ्रीक्वेंसी बता दी, कुछ भी रैंडम बना लो, ठीक है। बस मुझे आपको दिखाना ये है कि यहाँ पर जो फ्रीक्वेंसीज पाई जा रही थी वो सेम फ्रीक्वेंसीज यहाँ नहीं पाई जाएंगी, ठीक। मतलब अगर एक पॉपुलेशन में होमोजाइगस एलील वाले दस लोग हैं, हेटेरोजाइगस वाले पांच हैं और होमोजाइगस डोमिनेंट वाले पांच हैं, ठीक है, तो जरूरी है क्या कि उनके जो नए ऑफस्प्रिंग्स बनेंगे उनमें भी हमेशा ऐसा का ऐसा सेम नंबर चले कि भाई वही होमोजाइगस डोमिनेंट वाले दस के दस यहाँ भी हैं, होमोजाइगस रेसेसिव वाले पांच यहाँ भी हैं और हेटेरोजाइगस वाले पांच ही यहाँ भी बने, जो नई दस लोगों की पॉपुलेशन बनी उनमें भी सेम बना। क्या ऐसा होना जरूरी है? हाँ, अगर ऐसा होता रहेगा, ध्यान से सुनना, ये hardy weinberg principle का सबसे इंपॉर्टेंट कंक्लूजन है।
अगर वो ये कहें कि हाँ हमेशा ऐसा ही होता रहेगा और ये हमेशा रहेगा कांस्टेंट, जो कि उन्होंने कहा भी है, ठीक है, hardy weinberg principle ने यही कहा है ना कि ये हमेशा कैसा रहेगा, जीन पूल में हमेशा नंबर ऑफ एलील जीन ये सब कैसे रहेंगे, कांस्टेंट रहेंगे। ये सारी फ्रीक्वेंसीज कैसी रहेंगी, कांस्टेंट रहेंगी, इक्वल टू रहेंगी किसके, यूनिटी के, हमेशा रहेंगे कैसे, इक्विलिब्रियम में। अब ये बताओ जरा कि ये इक्विलिब्रियम मेंटेन कैसे रह सकता है? आपको तो पता है ना, अभी पढ़ते आ रहे हो, पूरा चैप्टर ही किसके बारे में है, evolution के बारे में। evolution का मतलब क्या है, जो स्लो चेंजेस आ रहे हैं, जो ग्रेजुअल चेंजेस आ रहे हैं, चेंजेस अगर आ रहे हैं तो फिर एक जैसा कैसे बना रह सकता है कोई रेशो, एक जैसा कैसा बना रह सकता है कोई इक्विलिब्रियम, और कैसे ये चीजें जो है वो कांस्टेंट रह सकती हैं। बताओ, अगर ये सारे चेंजेस आए जा रहे हैं तो कोई चीज कांस्टेंट कैसे रह सकती है, कैसे रख सकती है बताओ? क्या इसके कांस्टेंट होने के कोई चांसेस हैं? जल्दी बताओ, जल्दी बताओ, जल्दी बताओ भाई। hardy weinberg principle तो यही कहता है कि ये चीजें हमेशा कैसी रहेंगी, कांस्टेंट रहेंगी। अगर यहाँ पर ये वाला एग्जैक्ट रेशो पाया जा रहा है तो यहाँ पर भी यही एग्जैक्ट रेशो पाया जाएगा जो नई दस लोगों की पॉपुलेशन बनी उनमें भी, ठीक है। और फिर जब आप टोटल निकालोगे तो वही मिलेगा आपको रेशो, ठीक। तो ये जो कहानी इन्होंने बताई, hardy weinberg principle ने ये कहा, ठीक है, hardy weinberg equilibrium ने ये कहा, ठीक है, कि चीजें कैसी रहेंगी, कांस्टेंट, ठीक है, या फिर कैसी रहेंगी, इन इक्विलिब्रियम, ठीक है, कांस्टेंट रहेंगी, इक्विलिब्रियम में रहेंगी। लेकिन अगर मैं कहूं कि कांस्टेंट रहेंगी या इक्विलिब्रियम में रहेंगी तो फिर मतलब मैं ये कह रही हूं कि नो evolution, कोई evolution नहीं है, कोई ग्रेजुअल चेंज नहीं है और कोई वेरिएशन भी नहीं है। इसका मतलब तो यही हुआ ना कि अगर चीजें कांस्टेंट रह रही हैं, इक्विलिब्रियम में रह रही हैं, मतलब कोई evolution नहीं, कोई ग्रेजुअल चेंज नहीं, कोई वेरिएशन नहीं, ठीक। तो ये एक यहाँ पर जो मैंने पॉइंट रेज किया है, इसको जरा आप लोग बढ़िया तरीके से दिमाग में रखो और पढ़ तो पढ़ लो एक बार जरा ncert की लाइंस की वो क्या कह रही है। देखो अब आपको समझ आएगा कि यहाँ पर जो बोला जा रहा है वो कैसे क्या कह रहा है। सी डिस्टर्बेंस, एक बार चलो आप लोग रीड करो पहले इस लाइन को। देखो भाई ये वाली लाइन रीड करते हैं। See this is a binomial expansion, ये तो बाइनोमियल एक्सपेंशन है जो कि रिप्रेजेंट कर रहा है किस चीज को, कि यहाँ पे क्या होगा, डायरेक्शन जो है वो इंडिकेट करेगा कि किस तरह से एवोल्यूशनरी चेंज आ रहा है। मतलब अगर यहाँ पर ये वाली जो इक्विलिब्रियम इन्होंने बताई है, ठीक है, आ, P square plus Q square plus two P Q is equals to one, अगर वो कभी भी वन से ज्यादा वेरी करता है, ऊपर या नीचे होता है, मतलब उसमें अगर कोई भी चेंज आता है, ठीक है, तो उसका जो भी डायरेक्शनल या इनडायरेक्शनल चेंज आएगा वो चेंज यही दिखाएगा कि फिर क्या हो गया है, ये जो रेशो है ये सब क्या कर गए हैं, वेरी कर गए हैं। और अगर ये रेशो वेरी कर जाए कि नहीं 10 5 और 5 की बजाय क्या है, सिर्फ पा-, 5 ही मिले आपको ये वाले, ठीक है, और 5 मिले ये वाले, 5 मिले 5, 5 कुछ नया ही मिल जाए आपको सीक्वेंस, ठीक है, 5 कोई नया ही मिल जाए आपको कॉम्बिनेशन, कोई नया ही वेरिएशन एग्जिस्ट करने लग जाए उस नई पॉपुलेशन में, नई जनरेशन के अंदर, तो ये रेशो पूरी तरीके से क्या हो जाएगा, फिर डिसबैलेंस आ जाएगा। ये जो इक्विलिब्रियम की बात hardy weinberg कर रहे हैं, ये इक्विलिब्रियम मेंटेन नहीं रहेगा। तो बस यही उन्होंने कहा कि अगर ऐसा कोई भी चेंज आता है, अगर कोई भी डिफरेंस आता है, किसी भी डायरेक्शन में आता है, आगे पीछे किसी भी डायरेक्शन में आता है, तो ये इंडिकेट करेगा कि क्या आ गया है, इवोल्यूशनरी चेंज आ गया है। क्या आ गया है, इवोल्यूशनरी चेंज आ गया है। कोई भी डिफरेंस अगर आता है किसी भी तरीके से, hardy weinberg का इक्विलिब्रियम अगर डिसबैलेंस होता है, ठीक है, इक्विलिब्रियम अगर मेंटेन नहीं रहता है, तो इसका मतलब ही ये होगा कि इवोल्यूशनरी चेंज आ गया है, क्योंकि hardy weinberg के इक्विलिब्रियम के अकॉर्डिंग कोई evolution नहीं, कोई वेरिएशन नहीं, तभी इक्विलिब्रियम मेंटेन रह सकता है, वरना वेरिएशन हर बार आएगा तो सेम रेशो कैसे मेंटेन हो सकता है, कोई रेशो कांस्टेंट कैसे हो सकता है, नहीं हो सकता। तो जब भी अगर कहीं पर भी कोई भी डिसबैलेंस आता है, कहीं पर भी अगर ये इक्विलिब्रियम गड़बड़ाता है, तो इसका मतलब ही ये होगा कि क्या हो गया है, इवोल्यूशनरी चेंज आ गया है। सी, तो डिस्टर्बेंस इन जेनेटिक इक्विलिब्रियम और hardy weinberg equilibrium, जब भी जेनेटिक इक्विलिब्रियम या hardy weinberg equilibrium में कोई डिस्टर्बेंस आएगा, मतलब उसके फ्रीक्वेंसी में कोई भी चेंज आएगा उसकी एलील्स की किसी भी पॉपुलेशन के अंदर, चाहे वो बैक्टीरिया की पॉपुलेशन हो, चाहे वो ह्यूमन की पॉपुलेशन हो, चाहे वो मधुमक्खी की पॉपुलेशन हो, किसी की भी पॉपुलेशन हो, कितने भी नंबर की पॉपुलेशन हो, उसमें अगर उसकी फ्रीक्वेंसी में चेंजेस आते हैं, hardy weinberg के इक्विलिब्रियम में अगर कोई डिस्टर्बेंस आता है, तो इसका मतलब ही ये होगा, it would then be interpreted as resulting in evolution, कि इसका मतलब है कि evolution हो रहा है, इवोल्यूशनरी चेंजेस आ रहे हैं, वेरिएशंस आ रहे हैं। क्या आप इस कंक्लूजन को समझे कि hardy weinberg का प्रिंसिपल जो है वो एक इक्विलिब्रियम को एक्सप्लेन करता है, जो बताता है कि इक्वेशन हमेशा रहेगी इक्वल्स टू यूनिटी, लेकिन अगर वो प्रिंसिपल जो है वो गड़बड़ा जाता है, वो इक्विलिब्रियम अगर डिसबैलेंस हो जाता है, ये फ्रीक्वेंसी अगर चेंज हो जाती है, तो इसका मतलब है कि evolution हो रहा है, इसका मतलब है कि चेंजेस आ रहे हैं, इसका मतलब है कि वेरिएशंस आ रहे हैं। क्लियर है इतनी बात? इक्विलिब्रियम जब तक है, कांस्टेंट जब तक है फ्रीक्वेंसी, तब तक कोई evolution नहीं है। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। Five factors are known to affect Hardy Weinberg equilibrium. अब hardy weinberg के इस इक्विलिब्रियम को, ठीक है, ये कैसे अफेक्ट होगा, कैसे चेंज होगा, कब इसमें डिसबैलेंस आएगा, ठीक है, बस मतलब वो फैक्टर्स जिनकी वजह से आप ऐसे समझ सकते हो, वो फैक्टर्स जिनकी वजह से evolution होता है, वो फैक्टर्स जिनकी वजह से क्या आता है, चेंज आता है, वो फैक्टर्स जिनकी वजह से किसी पॉपुलेशन में वेरिएशन आता है, वो सारे फैक्टर्स क्या है, वो सारे फैक्टर्स वही फैक्टर्स हैं जो hardy weinberg के प्रिंसिपल को क्या कर देंगे, उसके इक्विलिब्रियम को डिसबैलेंस कर देंगे, उसे अफेक्ट कर देंगे।
समझे बात? देखो hardy weinberg का इक्विलिब्रियम क्या कह रहा था कि evolution नहीं होगा, है ना, evolution नहीं है, सब कुछ कांस्टेंट है, सब कुछ बढ़िया चल रहा है, सब कुछ बराबरी से बिल्कुल वैसा का वैसा वैसा का वैसा रिपीट होता जा रहा है। लेकिन evolution क्या कहता है भाई, बदलाव, फिर बदलाव, फिर बदलाव, फिर बदलाव, ठीक है, चेंजेस। लेकिन अगर hardy weinberg के प्रिंसिपल की हम बात करें कि इसको कांस्टेंट रहने से कौन मना करता है, कौन इसे परेशान कर रहा है, कांस्टेंट नहीं रहने दे रहा है, तो वो कौन है, वो वो प्रिंसिपल्स या वो फैक्टर्स हैं, वो मेथड्स हैं, ठीक है, या वो प्रोसेसेस हैं जो क्या करवाती हैं, evolution को करवाती हैं, जो क्या करती हैं, चेंजेस को कॉज करती हैं। तो चेंजेस को कॉज करने वाले फैक्टर्स या evolution को कॉज करने वाले फैक्टर्स या वेरिएशंस को लाने वाले फैक्टर्स ही क्या होंगे, वो फैक्टर्स होंगे जो अफेक्ट करते हैं hardy weinberg के इक्विलिब्रियम को। समझे, समझे ना? चलो, तो अब ये आपको पहले से पता है, आपको यहाँ रीड करने की जरूरत नहीं है कि evolution कैसे कैसे होता है। म्यूटेशन एक फैक्टर है, है ना, सबसे इजी फैक्टर जो आपको याद ही है वो कौन सा है evolution का, चेंजेस का, वेरिएशंस का, म्यूटेशन जिससे बदलता है रेशो। तो सी यहाँ पर आपको बहुत सारे रेशो सुनने को मिलेंगे, बहुत सारे फैक्टर सुनने को मिलेंगे। These are gene migration और जीन फ्लो, ठीक है। जीन माइग्रेशन या जीन फ्लो एक ऐसा फैक्टर है जिसकी वजह से क्या होता है, hardy weinberg का प्रिंसिपल गड़बड़ा जाता है, इक्विलिब्रियम गड़बड़ा जाता है, ठीक है। जीन माइग्रेशन या जीन फ्लो एक ऐसा फैक्टर है, genetic drift, mutation, genetic recombination, natural selection, ये सारे वो फैक्टर्स हैं जिनसे hardy weinberg equilibrium जो है वो क्या होता है, डिसबैलेंस होता है, क्योंकि इन सब चीजों से आता है चेंज। कोई इंसान अगर natural theory of natural selection पढ़ लिया ना हमने, नेचुरल सिलेक्शन के अकॉर्डिंग अगर वो कैरेक्टर्स को अडाप्ट कर लेता है तो उसके अंदर फिर क्या आने लगते हैं, चेंजेस आने लगते हैं। तो उसकी पॉपुलेशन का जो रेशो था, जो कि पहले ये बता रहा था कि सिर्फ कैसी होंगी, फॉर एग्जाम्पल वो कह रहा था कि सिर्फ आ, एक एग्जाम्पल अगर हम ले लें कि सिर्फ कैसे इंडिविजुअल्स होंगे जिनके सिर्फ जो सिर्फ चल रहे होंगे या सिर्फ जो तैर रहे होंगे, लेकिन अगर कोई अडाप्ट करके ऐसा इंडिविजुअल हो जाए जो कि पहले चल रहा था लेकिन अब वो आ गया कहां पर, तैरने वाले एनवायरनमेंट में, तो वो चल भी सकता है, वो तैर भी सकता है। तो ये एक नई वैरायटी आ गई ना। अब वो रेशो जो है वो सिर्फ उन दो के बीच का नहीं रहेगा, एक नई वैरायटी आ गई, रेशो फिर गड़बड़ होगा, ठीक है। तो ये जो एडाप्टेशंस की वजह से, evolution की वजह से चेंजेस आते हैं, ये सब क्या करते हैं, hardy weinberg equilibrium को डिसबैलेंस करते हैं, ये उसको अफेक्ट करते हैं। तो ये वो फैक्टर्स हैं जैसे कि नेचुरल सिलेक्शन, जैसे कि जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन, जैसे कि म्यूटेशन, जैसे कि जेनेटिक ड्रिफ्ट, जैसे कि जीन फ्लो, जैसे कि जीन माइग्रेशन। ये सारे वो फैक्टर्स हैं जो hardy weinberg principle को, इक्विलिब्रियम को डिसबैलेंस करते हैं। Now, when migration of a selection of population to another place and population occurs, gene frequency change in the origin as well as in the new population. अगर क्या होगा, एक सेक्शन ऑफ पॉपुलेशन, ठीक है, इसके अंदर पॉपुलेशन ए, बी, सी और डी एग्जिस्ट करते हैं, ठीक है, और दूसरी वाली पॉपुलेशन में ई, एफ, जी और एच एग्जिस्ट करते हैं। क्या हुआ फिर, क्या हुआ फिर, अगर पॉपुलेशन का एक सेक्शन दूसरे प्लेस पर चला गया, ठीक है, यहाँ से उठकर एक पॉपुलेशन का जो सेक्शन था, ठीक है, चेंज क्या आया, यहाँ पर से ए बी सी इसमें रहे और डी जो है वो यहाँ चला गया, ठीक है, ई एफ जी एच और यहाँ पर डी भी आ गया, ठीक। तो अब ये बताओ दोनों जगह पॉपुलेशन में चेंज आया ना, बताओ दोनों जगह की पॉपुलेशन रेशो में चेंज आया, यहाँ पर भी चेंज आया कि यहाँ पर पहले दो चार लोग तरह के इंडिविजुअल पाए जा रहे थे, अब तीन तरह के हैं, और यहाँ पर भी चेंज आया कि पहले चार तरह के पाए जा रहे थे, अब पांच तरह के हैं, दोनों जगह चेंज आया। तो यही इन्होंने कहा है कि जब भी कोई एक सेक्शन ऑफ पॉपुलेशन क्या कर जाता है, एक प्लेस से दूसरे प्लेस पर माइग्रेट कर जाता है, तो पॉपुलेशन में क्या होता है, ठीक है, frequency change in the original as well as in new population. तो फ्रीक्वेंसी जो है वो ओरिजिनल में भी चेंज होती है और जो न्यू पॉपुलेशन में जाके वो ऐड हुआ है उसमें भी चेंज होती है, तो फ्रीक्वेंसी दोनों जगह चेंज हो जाती है, मतलब equilibrium disbalance, equilibrium disbalance. Next, new genes या alleles are added to the new population. नई जीन्स या एलील्स अगर किसी नई पॉपुलेशन में ऐड हो जाएं, जैसे कि इसी को हम रख लेते हैं अपने पास, ठीक, देखो क्या होगा कि अगर यहाँ पर ये पाए जा रहे थे, ठीक है, यहाँ पर अगर हम कहें कि ये पॉपुलेशन पाई जा रही थी, इसके अंदर क्या हुआ, यहाँ पर एक नई जीन या पॉपुलेशन जो है कि आके ऐड हो गई, ठीक, इन दोनों में पहले ऐसे पाई जा रही थी ये दो अलग अलग पॉपुलेशन, फिर आके क्या हुई, इनमें एक नई जीन आके ऐड हो गई, ठीक है। तो अब भी पॉपुलेशन का जो बैलेंस है वो गड़बड़ाएगा क्या, न्यू जीन्स या alleles are added to the new population and these are lost from the old population. There would be a gene flow if this gene migration happens multiple times. अगर ये जो जीन माइग्रेशन यहाँ पर मैंने एक्सप्लेन किया था, ये वाला फिनोमेना एक बार को मैं हटा दूं और पहले वाला वापस से ले आऊं, हाँ देखो यहाँ पे क्या होगा, अगर ये मल्टीपल टाइम्स होता है, ठीक है, अगर ये मल्टीपल टाइम्स होता है, मैं क्या करूं, यहाँ से इसको भी हटा दूं, ठीक है, और इसको भी मैं क्या बोलूं कि ये भी उधर ही फ्लो कर गया, ठीक है, एक बार हुआ, दो बार हुआ, ठीक है, फिर मैंने बोला कि भाई एक बार फिर से हो गया, ठीक है, ये भी जाके वहीं बैठ गया, ठीक है। तो अगर ये मल्टीपल टाइम्स होता है इस तरह का माइग्रेशन, ठीक, मल्टीपल टाइम्स होता है एक ही डायरेक्शन में या, ठीक है, अगर मल्टीपल टाइम्स होता है तो क्या होगा, एक कंप्लीट जीन फ्लो होने लग जाएगा एक पॉपुलेशन से दूसरी पॉपुलेशन की तरफ, पुरानी ओरिजिनल पॉपुलेशन से नई पॉपुलेशन की तरफ, या नई से पुरानी की तरफ, किसी भी एक डायरेक्शन में अगर मल्टीपल टाइम्स होगा तो कंप्लीट जीन जो है वो क्या कर जाएगी, दूसरी तरफ फ्लो कर जाएगी, ठीक। तो न्यू जीन्स और एलील्स अगर नई पॉपुलेशन में जाके ऐड हो जाएंगी और पुरानी से लॉस्ट हो जाएंगी, जैसे पुरानी से लॉस्ट होती जा रही है, तो there would be a gene flow if this gene migration happens multiple times. अगर ये जीन माइग्रेशन बार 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 होता रहेगा तो ये कंप्लीटली क्या कर देगा, एक जीन का कंप्लीट फ्लो क्रिएट करेगा जो दूसरी तरफ हो जाएगा। If the same change change occurs by chance it is called genetic drift. लेकिन अगर यही सेम चेंज कभी बाय चांस होता है, ठीक है, कभी अगर बाय चांस यही सेम चेंज आता है तो उसे कहते हैं जेनेटिक ड्रिफ्ट, है ना, मतलब जो एक पैटर्न में नहीं हुआ, जो एक आ, किसी आ, रीजन से नहीं हुआ, जैसे ये माइग्रेशन कैसे होता है कि अगर यहाँ पर क्या हुआ, इनको फेवरेबल कंडीशन नहीं मिल रही, यहाँ पर इनके लिए कंडीशंस कैसी हैं सर्वाइव करने के लिए फेवरेबल है, तो ये यहाँ से वहाँ चले गए, ठीक है। और अगर ये किसी बाय चांस हो जाए, किसी एकदम से हुए, किसी रीजन की वजह से हो जाए, कोई ऐसा उसका फिक्स लॉजिक ना हो, तो वो क्या कहला जाएगा, जेनेटिक ड्रिफ्ट कहलाएगा। तो जब भी इस तरह का माइग्रेशन कैसे हो, बाय चांस हो, तो वो क्या कहलाएगा, जेनेटिक ड्रिफ्ट कहलाएगा। ये सारे वही फैक्टर्स हैं जो hardy weinberg principle के इक्विलिब्रियम को बार बार क्या कर रहे हैं, डिसबैलेंस कर रहे हैं, ठीक है, उसको अफेक्ट कर रहे हैं। Sometimes the change in allele frequency is so different, कभी कई बार तो ये जो एलील फ्रीक्वेंसी में आया चेंज इतना ज्यादा हो जाता है नई सैंपल पॉपुलेशन में, ठीक है, that they become a different species, कि वो एक कंप्लीटली अलग ही स्पीशीज बना लेते हैं, ठीक है, वो कंप्लीटली एक अलग ही स्पीशी बन जाते हैं। जैसे अगर मैं कहूँ कि ये जो माइग्रेशन हुआ है वो इस तरह से हुआ है कि यहाँ पर पाई जा रही थी, ठीक है, टेन जो है वो बर्ड्स पाई जा रही थी, ठीक है, टेन बर्ड्स पाई जा रही थी। अब एकदम से क्या हुआ, सडन बाय चांस क्या हुआ, इन टेन बर्ड्स में से फाइव बर्ड्स जो है वो एक कंप्लीटली डिफरेंट लोकेशन पे माइग्रेट कर गई और ये फाइव बर्ड्स जो है वो कंप्लीटली डिफरेंट लोकेशन पे माइग्रेट कर गई, ठीक है। ये जो फाइव बर्ड्स हैं ये ऐसी लोकेशन पे माइग्रेट करी है और ये ऐसी लोकेशन पे माइग्रेट करी है जो एक दूसरे से कंप्लीटली अपोजिट है। तो ये अपने अंदर बहुत ही अलग कैरेक्टर्स को अडाप्ट कर लेंगी और ये अपने अंदर बहुत ही अलग कैरेक्टर्स को अडाप्ट कर लेंगी। अब इस वजह से इन दोनों में क्या होगा, इन दोनों में इतना ज्यादा वेरिएशन आ जाएगा, लगेगा ही नहीं कि भाई ये दोनों सेम जगह से आई थी, ठीक है, ये बिल्कुल ही कंप्लीटली डिफरेंट स्पीशीज बन जाएंगी, ठीक है। यहाँ पर जो इनकी पॉपुलेशन थी उससे ये मैच ही नहीं करेंगे। मैं अगर कहूँ कि ट्वेंटी बर्ड्स थे यहाँ पर, ठीक है, तो यहाँ पर टेन अभी भी बाकी हुए बचे हुए हैं और ये फाइव और फाइव अलग अलग जगह चले गए और इन्होंने कंप्लीटली अपने आप को डिफरेंट ही स्पीशीज में कन्वर्ट कर लिया। मतलब उन्होंने कैरेक्टर्स इतने अंदर अपने अल-, अलग तरीके के अडाप्ट कर लिए कि अब वो अपनी ओरिजिनल स्पीशीज से मैच ही नहीं कर रहे। यहाँ पर जो टेन अभी भी बाकी हैं, अगर मान लो, इनसे ये लोग मैच ही नहीं कर रहे, ठीक, तो ये कंडीशन हो सकती है। Original drifted population becomes founders and the effect is called founder effect. अब ये जो ओरिजिनल ड्रिफ्टेड पॉपुलेशन थी, ठीक है, ये जो ओरिजिनल ड्रिफ्टेड पॉपुलेशन थी जो यहाँ पर जाके क्या हो गई, ड्रिफ्ट हो गई, वो क्या कहलाएगी, फाउंडर। मतलब इसी से, इसी से जाके ये सारी नई स्पीशीज में ये लोग बने ना, ये अगर यहीं से जाके माइग्रेट हुए थे, फिर नए कैरेक्टर्स को अडाप्ट किया था, तभी ये लोग क्या हुए, चेंज हुए। तो ये जो ओरिजिनल पॉपुलेशन है ये क्या कहलाएगी, फाउंडर कहलाएगी इस जेनेटिक ड्रिफ्ट का, और ये पूरा इफेक्ट क्या कहलाएगा, फाउंडर इफेक्ट कहलाएगा। क्या कहलाएगा ये पूरा इफेक्ट, फाउंडर इफेक्ट कहलाएगा। समझे? ये, ये जो ओरिजिनल पॉपुलेशन थी यहाँ पर, ये क्या कहलाएगी, फाउंडर कहलाएगी इस इफेक्ट की, और ये पूरा इफेक्ट क्या कहलाएगा, फाउंडर इफेक्ट कहलाएगा, ठीक, जिसने इस चेंज को कॉज किया, ठीक है। Now microbial experiment show that pre existing advantages mutation When selected will result in observation of new phenotypes. Over few generation this would result in speciation. अगर कई बार इस तरह से बार बार क्या होने लगे, ठीक है, बार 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 अगर क्या हो, माइक्रोबियल एक्सपेरिमेंट्स में ये सबसे ज़्यादा ऑब्जर्व किया गया है, जो स्मॉल माइक्रोब्स की अगर हम बात करें, जितने भी पहले से एडवांटेजियस म्यूटेशंस होते आ रहे हैं प्री एग्जिस्टिंग, जो पहले से एग्जिस्ट करते हैं, ठीक है, इनको अगर सेलेक्ट किया जाएगा, नए फिनोटाइप्स की बात अगर हम करें ऑब्जर्वेशन के लिए कि जो नए फिनोटाइप्स को एग्जिबिट करते हैं, तो यहाँ पर कई सारी जनरेशन्स में अगर देखा जाएगा तो इससे क्या समझ आएगा आपको, स्पीशिएशन समझ आएगा कि ये सब जैसे जैसे अपने उन सारे म्यूटेशन वाले, ठीक है, म्यूटेंट वाले कैरेक्टर्स को एक्सप्रेस करना स्टार्ट करेंगे, वो वाले फिनोटाइप्स को एक्सप्रेस करना स्टार्ट करेंगे, तो ये सब क्या कर लेंगे, ये सब एक अलग अलग तरह की स्पीशीज को बना लेंगे, क्योंकि हम जब उन्हें स्टडी करने जाएंगे तो हमें उनमें सिमिलरिटी नजर ही नहीं आएगी, ठीक है, वो कहीं किसी बेसिस पर सिमिलर होंगे तो ठीक है, हम रख देंगे उन्हें सिमिलर जीनस में, लेकिन क्योंकि अब वो इतना अलग अलग कैरेक्टर्स को एग्जिबिट कर रहे होंगे तो हम उन्हें सेम स्पीशीज में तो नहीं रखेंगे, हम क्या करेंगे, उन्हें अलग अलग स्पीशीज में पुट करेंगे, और ये क्या कहलाएगा, स्पीशिएशन कहलाएगा, ठीक है, ये स्पीशिएशन कहलाएगा। Natural selection is a process in which heritable variations enabling better survival are enabled to reproduce and leave greater number of progeny. Natural selection तो भाई हम पढ़ ही रहे हैं पिछली इतनी सारी क्लासेस से, तो इसे तो मुझे दोबारा बताने की जरूरत ही नहीं है। नेचुरल सिलेक्शन वही प्रोसेस है जिसमें होता है क्या कि जो इंसान कैसा होता है किसी पर्टिकुलर हैबिटेट के लिए सबसे ज्यादा फिट होता है, इंसान क्यों बोलती हूं मैं, ऑर्गेनिज्म, जो ऑर्गेनिज्म किसी एक पर्टिकुलर हैबिटेट के लिए सबसे ज्यादा फिट होता है, उस फिटनेस को डार्विन ने कब एक्सेप्ट किया अपनी नेचुरल सिलेक्शन की थ्योरी में? डार्विन ने फिटनेस उसी को कहा है जो उस पर्टिकुलर हैबिटेट में क्या कर सके, रिप्रोड्यूस कर सके, अपने नंबर ऑफ प्रोजनीज को इंक्रीज कर सके। उसी चीज को डार्विन ने क्या कहा है, डार्विन ने उसी चीज को फिटनेस कहा है, ठीक है। तो ये जो फिटनेस थी, जो बेटर सर्वाइवल की कंडीशंस थी, जो क्या कर सके, उस हैबिटेट में सर्वाइव कर सके, अपने प्रोजनीज को बना सके, रिप्रोड्यूस कर सकें, ठीक है। तो ये प्रोसेस ही क्या कहलाई, इनकी पूरी की पूरी फिनोमिना क्या कहलाई थी, नेचुरल सिलेक्शन कहलाई थी, ठीक है, कि उस हैबिटेट के नेचर ने उन्हें क्या किया है, वहां पर सिलेक्ट किया है भाई कि तुम रहो यहाँ पर, है ना, यहाँ फलो फूलो बढ़िया तरीके से। एक क्रिटिकल एनालिसिस जब किया गया, ये जितने भी सारे फैक्टर्स आप पढ़ते आ रहे हो, make us believe that variation due to mutation और variation due to recombination. Mutation जो कि एक चांस फैक्टर है, ठीक है, उससे आए हुए वेरिएशंस, और रिकॉम्बिनेशन जो कि होता है कैसे, इंटरमिक्सिंग वगैरह से, ठीक है। तो इस रिकॉम्बिनेशन से आए हुए वेरिएशंस जो हैं गैमेटोजेनेसिस के वक्त और ड्यू टू जीन फ्लो और genetic drift result in change frequencies of genes and alleles in future generations. इसकी वजह से भी जो जीन फ्रीक्वेंसीज हैं, एलील्स हैं, वो भी क्या होती हैं, इसकी वजह से भी ये इक्विलिब्रियम जो है वो बदलता है, इसकी वजह से भी ये फ्रीक्वेंसीज जो है वो क्या होती हैं, चेंज होती हैं, म्यूटेशंस की वजह से भी, रिकॉम्बिनेशंस की वजह से भी और वेरिएशंस की वजह से भी, ठीक है। जीन फ्रीक्वेंसीज चेंज होती है, इक्विलिब्रियम मेंटेन नहीं रहता क्योंकि भाई नई नई चीजें प्रोड्यूस होती है ना, तो इक्विलिब्रियम में कैसे रहेगा, कांस्टेंट कैसे चलेगा जेनेटिक फ्लो, ठीक। तो couple to enhance reproductive success, natural selection makes it look like different population. अब रिप्रोडक्टिव सक्सेस की अगर हम बात करें तो नेचुरल सिलेक्शन की वजह से, ठीक है, वो जो पॉपुलेशन है वो कंप्लीटली कैसी लगती है, एक डिफरेंट पॉपुलेशन नजर आने लगती है। जैसे ही अगर पहले वाली जो भी पॉपुलेशन थी उसमें नए ऑफस्प्रिंग्स की अगर हम बात करें, जनरेशन टू की अगर हम बात करें, तो पूरी पॉपुलेशन कैसी लगने लगती है, डिफरेंट लगने लगती है। क्यों? क्योंकि वहां पर क्या एग्जिस्ट कर रहा है, क्या नाम लिया गया, नेचुरल सिलेक्शन। वो उस हैबिटेट के लिए अपने आप को क्या कर लेते हैं, अडेप्ट कर लेते हैं, चेंज कर लेते हैं, इसलिए वो पॉपुलेशन भी काफी लगने लगती है कैसी, चेंज्ड, ठीक है, बदली हुई पॉपुलेशन लगने लगती है, क्योंकि कैरेक्टर बदल लिए उन लोगों ने अपने, जैसा हैबिटेट होता गया, जैसी जैसी एनवायरमेंटल कंडीशन बदलती गई, वैसे वैसे उन लोगों ने अपने आप को क्या कर लिया, चेंज कर लिया, और वो बदलते गए किस चीज में, ठीक है, वहां पर क्या होता गया, नेचुरल सिलेक्शन की वजह से ये सब चीजें पॉपुलेशन पूरी कैसी होने लगी, बदलने लगी, ठीक है, डिफरेंट पॉपुलेशन की तरह लगने लगी। अब आप याद करो hardy weinberg principle के बारे में हमने बात की कि इसमें आते हैं क्या, इक्विलिब्रियम या तो मेंटेन रहता है या फिर इस, ये क्या होता है, इसमें डिफरेंस आता है, एक डायरेक्शनल, ठीक है, आगे के डायरेक्शन में या पीछे के डायरेक्शन में इसमें कोई डायरेक्शनल चेंज आता है। अब ये जो यहाँ पर डायरेक्शनल चेंज की बात हो रही है उसे यहाँ पर इन्होंने एक ग्राफ से भी समझाया है hardy weinberg ने। See, natural selection can lead to stabilization in which more individuals acquire mean character value, directional change, more individuals acquire value other than the mean character value, तो ये कहलाएगा डिसरप्शन। और ज्यादातर इंडिविजुअल्स अगर एक्वायर कर लें क्या पेरिफेरल कैरेक्टर वैल्यू को at both ends of the distribution curve, ठीक। देखो क्या मतलब है इसका, स्टेबलाइजेशन कर्व क्या इंडिकेट करता है, ये उन्होंने यहाँ बताया है, इसको मैं हाईलाइट कर दूं। स्टेबलाइजेशन क्या इंडिकेट करता है, जब मोर इंडिविजुअल्स एक्वायर कर लें क्या मीन कैरेक्टर वैल्यू को, ठीक। दूसरा उन्होंने कहा है कि ये डायरेक्शनल चेंज कब आएगा, जब ज्यादातर इंडिविजुअल्स एक्वायर कर लें वैल्यू को other than the mean character value. और तीसरा उन्होंने क्या कहा है कि डिसरप्शन कब होगा, जब ज्यादातर इंडिविजुअल्स एक्वायर कर लें क्या पेरिफेरल कैरेक्टर को value at both the ends of the distribution curve. चलो इस चीज को समझ लो जरा यहाँ आके। सबसे पहला वाला जो आपको दिख रहा है, ठीक है, सबसे पहला वाला जो आपको दिख रहा है क्या, स्टेबलाइजेशन कर्व। तो देखो स्टेबलाइजेशन कहाँ दिख रहा है, number of individuals with phenotype. यहाँ पर आपको फिनोटाइप्स के साथ इंडिविजुअल दिखाए हैं, वो जो वहां लिखा है वो यहाँ भी लिखा है, ठीक है, मैं रीड करके बता रही हूँ इनकेस अगर विजिबल ना हो। Phenotypes favoured by natural selection, ठीक है, ये वो फिनोटाइप्स हैं जिन्हें नेचुरल सिलेक्शन ने फेवर किया, ठीक है, ये नेचुरल सिलेक्शन वाले। और ये कौन से हैं, medium sized individuals are favoured, ठीक है। ये जो ग्रोथ चल रही है, ठीक है, ये जो ग्रोथ चल रही है वो कैसी चल रही है, ठीक है, ये ग्रोथ कैसी चल रही है देखो जरा इसको, ठीक। यहाँ पर आपको इस साइड पे क्या दिखाए हुए हैं, फिनोटाइप्स जो कि नेचुरल सिलेक्शन से फेवर हुए, और इस तरफ आपको दिखाए हुए हैं क्या, मीडियम साइज इंडिविजुअल्स जो कि फेवर किए गए। अब इनमें से कौन सी पीक में क्या दिख रहा है, कौन सा आपको स्टेबलाइजेशन दिख रहा है, कौन सा शिफ्ट आपको होता हुआ दिख रहा है, जरा ध्यान दो। Peak gets higher at and narrower, यहाँ पर पीक क्या होती जा रही है, ऊपर जाती जा रही है और नैरो होती जा रही है, तो क्या ये स्टेबलाइजेशन है? यहाँ पर पीक क्या कर रही है, एक डायरेक्शन में शिफ्ट होती जा रही है, ठीक है, ये देखो एक डायरेक्शन में पीक जो है वो शिफ्ट होती जा रही है, इसी तरफ जा रही है पीक, ठीक। और यहाँ पर क्या हो रहा है, दो अलग अलग पीक बन गई हैं, दो अलग अलग पीक्स बन गई हैं। अब इनका मतलब क्या है, देखो यहाँ पर ये जो हाईलाइट किए हुए हैं हमने, सबसे पहला पढ़ो स्टेबलाइजेशन, सबसे पहला जहां पर पीक क्या होती जा रही है, हायर और नैरोअर, जहां पर ज्यादातर इंडिविजुअल्स क्या कर लें, मीन कैरेक्टर वैल्यू, जो मीन कैरेक्टर वैल्यू ना, मीन का मतलब क्या होता है, एवरेज वाली, ठीक है, जो एवरेज कैरेक्टर वैल्यू है वो ज्यादातर में है, सब में क्या पाई जा रही है, एक एवरेज वैल्यू पाई जा रही है, तो वो क्या कर लेगी, हायर और नैरो होती जाएगी वो वाली पीक, स्टेबलाइजेशन कर्व बनेगा। अगर डायरेक्शनल चेंज इसके अंदर आ रहा है, ज्यादातर इंडिविजुअल्स क्या कर रहे हैं, मीन कैरेक्टर वैल्यू के अलावा दूसरी कोई भी वैल्यू की तरफ बढ़ रहे हैं, तो कोई भी एक डायरेक्शन वाला चेंज आ जाएगा, सॉरी यहाँ पर कोई भी एक डायरेक्शन वाला चेंज आ जाएगा, ठीक है, या तो इस डायरेक्शन में या इस डायरेक्शन में, मीन वैल्यू से अलावा दूसरा कोई भी वैल्यू पे वो लोग पीक अटेन कर रहे हैं, ये हो जाएगा आपका डायरेक्शनल चेंज किसी भी एक डायरेक्शन में। दूसरा है <coughs> disruption curve, disruptive curve. Disruptive curve में क्या होगा, more individuals acquire peripheral character, ठीक है, दोनों जो दो अलग कैरेक्टर का मीन निकलना था वो मीन निकलने की बजाय, उस मीन वैल्यू पे पहुंचने की बजाय, ठीक है, इक्वली एक कैरेक्टर और इक्वली दूसरा कैरेक्टर एक्वायर कर लिया, तो यहाँ पर क्या हो गई, दो अलग अलग पीक्स बन गई। ये देखो यहाँ पर क्या हो गई, दो अलग अलग पीक्स बन गई, और इस कर्व को कहते हैं डिसरप्टिव कर्व, क्योंकि वो जो मीन कैरेक्टर है वहां तक तो पहुंच ही नहीं रहे, ठीक है, इसको कहते हैं क्या, डिसरप्टिव कर्व, क्योंकि यहाँ पर मोर इंडिविजुअल्स ने एक्वायर कर लिया एक तो peripheral character value at both ends of the distribution curve, दोनों ही एंड्स पर उन्होंने क्या कर ली, दो अलग अलग पेरिफेरल वैल्यूज को अचीव कर लिया, मीन कैरेक्टर वैल्यू तक नहीं पहुंच रहे हैं। इस तरह से इन्होंने क्या बताया है, hardy weinberg ने तीन कर्व्स बताए हैं, एक बताता है स्टेबलाइजेशन को, दूसरा बताता है डायरेक्शनल चेंज को, और तीसरा बताता है किसको, डिसरप्शन को। ठीक, तीन कर्व बताए हैं। चलो भाई, इस तरह से आपका hardy weinberg principle यहाँ पर कंप्लीट होता है, जिसके अंदर आपको सबसे पहले तो देखना था एक एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन, ठीक है, स्टार्टिंग से लेके आते हैं वापस। देखो सबसे पहले तो देखना था आपको एक एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन कि ये हमेशा कैसे रहेंगे, एलीलिक फ्रीक्वेंसीज इक्वल रहेंगे, इक्विलिब्रियम में रहेंगे, यूनिटी रहेंगे, ठीक। और इसका मतलब हुआ क्या, इसका मतलब हुआ कि कोई evolution नहीं, कोई चेंज नहीं, जब तक इक्विलिब्रियम बना हुआ है, है ना। लेकिन अगर इक्विलिब्रियम में कहीं पर भी लगा कि डिसबैलेंस आ रहा है, ये जो इक्विलिब्रियम है ये यूनिटी से अगर ये एक्सप्रेशन जो है वो क्या हो रहा है, यूनिटी में एक्सप्रेस नहीं किया जा पा रहा है, तो इसका मतलब है कि फिर क्या आ गया है, इवोल्यूशनरी चेंजेस आ गए हैं या फिर वेरिएशन आ गया है, ठीक है, किसी भी तरह से बस वेरिएशन आ गया, म्यूटेशन से आए, evolution से आए, कैसे भी आए, ठीक, चेंजेस आ गए हैं, ये आप क्या हो गए, ठीक। दूसरा इन्होंने क्या कहा, दूसरा इन्होंने ये कहा कि जो नई जीन्स और एलील्स अगर ऐड होती हैं किसी पॉपुलेशन में, सॉरी यहाँ नहीं, अपन उसको ऐसे देखें कि ये सारे जो फैक्टर्स उन्होंने बताए वो फैक्टर्स जो कि अगर जेनेटिक इक्विलिब्रियम को, ठीक है, अगर इसको डिसबैलेंस कर रहे हैं, अगर इसको डिसरप्ट कर रहे हैं, तो इसका मतलब ये वो फैक्टर्स हैं जो evolution को कॉज कर रहे हैं, जो वेरिएशंस को कॉज कर रहे हैं, जो चेंजेस को कॉज कर रहे हैं, क्योंकि चेंज आएगा तभी डिसबैलेंस बनेगा, तो दोनों एक ही बात हुई, ठीक है। तो वेरिएशन लाने वाले या evolution लाने वाले फैक्टर्स कौन कौन से थे? Gene migration, gene flow, gene drift, genetic drift, mutation, genetic recombination और नेचुरल सिलेक्शन, ये वो फैक्टर्स थे, ठीक है। इनके साथ हमने डील किया। फाउंडर इफेक्ट हमने देखा कि भाई पॉपुलेशन में जो ओरिजिनल ड्रिफ्टेड पॉपुलेशन है वो क्या बन जाती है, फाउंडर बन जाती है, ठीक है, क्योंकि उसी पॉपुलेशन से जाके ये लोग क्या हुए हैं, नई नई स्पीशीज में फॉर्म हुए हैं, नए नए तरीके से उन्होंने अपने आप को क्या कर लिया है, चेंज कर लिया है, स्पीशिएशन कर लिया है, तो वो क्या कहलाएगा, फाउंडर कहलाएगा ओरिजिनल वाला, और वो पूरा इफेक्ट क्या कहलाएगा, फाउंडर इफेक्ट कहलाएगा, ठीक। तो ये कुछ चीजें हमने इसके अंदर पढ़ी। ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन हमने पढ़ा hardy weinberg equilibrium का, जिसके अंदर हमने तीन तरह के कर्व पढ़े, स्टेबलाइजेशन कर्व, डायरेक्शनल चेंज वाला कर्व और डिसरप्टिव कर्व, जिसके अंदर बनती है क्या, दो अलग अलग पीक्स, ठीक है। तो ये था आपका कंप्लीट hardy weinberg principle. अब नेक्स्ट क्लास में आप पढ़ने वाले हो इसी कहानी की, इसी evolution से जुड़ी हुई एक और एपिसोड, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक आपको क्या करना है, आपको करते रहना है सारे ही चैप्टर्स को रिवाइज अपने फेवरेट चैनल magnet brains के प्लेलिस्ट सेक्शन में, जो आप यूज कर सकते हो यूट्यूब चैनल से भी, या फिर ऐप से भी, या फिर वेबसाइट से भी, which is W W W dot magnet brains dot com, ठीक है। इन तीनों ही प्लेटफॉर्म्स पर आपको ये पूरा का पूरा फुल कोर्स कंटेंट अवेलेबल है, एब्सोल्युटली फॉर फ्री। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, पढ़ेंगे एक और नया episode of evolution. Till then bye bye, take care everyone.